Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 30 अगस्त तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोड संबंधित आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Who has been elected Bihar Assembly Speaker? Bihar विधानसभा अध्यक्ष किसे चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है अवध बिहारी चौधरी। तो देखिए, आरजेडी लीडर हैं, राष्ट्रीय जनता दल के लीडर हैं अवध बिहारी चौधरी। इन्हें बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली का स्पीकर चुना गया है। देखिए, जब भी कोई आ, किसी राज्य की जो असेंबली है उसके स्पीकर चुने जाते हैं तो एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, इसलिए आप इसको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के तरह से देखिएगा। तो इनसे पहले विजय कुमार सिन्हा बीजेपी के जो लीडर हैं ये स्पीकर थे, लेकिन आपको पता है अलायंस टूट चुका है वहाँ से बीजेपी के साथ, तो इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया है। तो इन्हीं के बदले अब अवध बिहारी चौधरी जो कि आरजेडी के हैं, इन्हें स्पीकर बनाया गया है। बाकी आप जानते हैं बिहार के बारे में गवर्नर फागू चौहान हैं, चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार हैं, कैपिटल पटना है। और सबसे महत्वपूर्ण आपको जानना चाहिए यहाँ पर बाई कैमरल लेजिस्लेटर है, लेजिस्लेचर है, यानी कि यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली के साथ साथ लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है। लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स हैं 243 और जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है इसकी सीट्स हैं यहाँ पर 75। Atal Innovation Mission and NITI Aayog will establish 500 Atal Tinkering Labs in which state और यूटी। अटल इनोवेशन मिशन और नीति आयोग किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में 500 अटल टिंकरिंग लैब स्थापित करेंगे? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है जम्मू एंड कश्मीर। तो देखिए, Atal Innovation Mission, AIM and NITI Aayog, इन दोनों ने डिसाइड किया है कि जम्मू एंड कश्मीर में 500 से ज़्यादा अटल टिंकरिंग लैब्स इस्टेब्लिश की जाएंगी, ताकि जो हाई स्कूल स्टूडेंट्स हैं उनका जो माइंड सेट है वो थोड़ा इनोवेटिव बनाया जा सक बनाया जा सके।
तो जो अटल इनोवेशन मिशन के तहत जो ये अटल टिंकरिंग लैब्स जो इस्टेब्लिश की जा रही हैं, इसका मकसद ये है कि देश में एक इनोवेशन का जो कल्चर है उसको लाया जाए, यानी कि जो बच्चे हैं या जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, स्कूल्स के जो बच्चे हैं, कोई इंस्टीट्यूशंस में जो पढ़ते हैं, तो उनके अंदर एक इस तरह का माइंडसेट लाया जाए कि वो कुछ नई चीज़ें सोचें, नए आइडियाज़ आएँ, टेक्नोलॉजी का सहारा लें और नए नए तरह के प्रोडक्ट्स वो जो है ईजाद कर सकें। तो ये इसका जो है मकसद है अटल इनोवेशन मिशन के तहत जो अटल टिंकरिंग लैब्स बनाई जा रही हैं। बाकी आपको जानना चाहिए जो अटल इनोवेशन मिशन के मिशन डायरेक्टर हैं doctor Chintan Vaishnav. Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Smriti Van earthquake memorial in Kutch, Gujarat. In which year did the devastating earthquake hit this region? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के कच्छ क्षेत्र में स्मृति वन भूकंप स्मारक का उद्घाटन किया है। इस क्षेत्र में किस वर्ष एक विनाशकारी भूकंप आया था? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है 2001। तो आपको जाना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने स्मृति वन मेमोरियल इसको इनोग्रेट किया है, जो गुजरात का कच्छ रीजन है। यहाँ पर आप सभी जानते हैं 2001 में अर्थक्वेक आया था, काफ़ी गंभीर अर्थक्वेक आया था और लगभग 13,000 लोगों की इसमें मृत्यु भी हो गई थी। तो उन्हीं के सम्मान में, उन्हीं को याद करते हुए स्मृति वन मेमोरियल इनोग्रेट किया गया है। आपको जानना चाहिए ये इस तरह का पहला एक मेमोरियल बनाया गया है जो कि भुजियो हिल नियर भुज टाउन में बनाया गया है इसको 470 एकड़ में। तो क्या एग्जैक्ट डेट क्या थी? 26 जनवरी 2001 हमारा रिपब्लिक डे था इस दिन और इसी दिन ये भूकंप आया था। तो जो लोग हैं जो सर्वाइव कर गए उनकी स्पिरिट को यहाँ पर सलाम करने की कोशिश की गई है स्मृति वन मेमोरियल बनाकर। इस मेमोरियल में उन सभी लोगों का नाम है जिन्होंने अपनी ज़िंदगी इस अर्थक्वेक के कारण खो दी है। साथ ही यहाँ पर स्मृति वन अर्थक्वेक म्यूजियम भी बनाया गया है। इस ये जो म्यूजियम है इसमें 8 ब्लॉक्स हैं, 11,500 स्क्वायर मीटर्स में फैला हुआ है। हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है इस रीजन की उसको यहाँ पर शोकेस किया गया है। Scientific information regarding earthquakes, Gujarat culture, science behind cyclones and Kutch success story after the earthquake, ये सभी इस म्यूजियम में शोकेस किए गए हैं। The centre has amended which act for providing additional post retirement benefits to retired chief justices and Supreme Court जजेस। केंद्र ने सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीशों और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को अतिरिक्त सेवानिवृत्ति लाभ प्रदान करने के लिए किस अधिनियम में संशोधन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, सुप्रीम कोर्ट जजेस salaries and conditions of service act 1958।
तो देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जजेस salaries and conditions of service act 1958 को अमेंड किया है, इसमें से कुछ संशोधन किया है। संशोधन का कारण यह है कि अब जो रिटायर्ड चीफ जस्टिसेस हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनको कुछ और एडिशनल पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफिट्स मिलेंगे, यानी कि सेवानिवृत्त जब हो जाते हैं उसके बाद कुछ और अतिरिक्त लाभ उनको दिए जाएंगे। क्या-क्या लाभ हैं? तो देखिए, उनको टाइप 7 रेंट फ्री अकोमोडेशन दिया जाएगा दिल्ली में 6 मंथ के लिए, उनके रिटायरमेंट डेट से अगले 6 महीने तक के लिए। और जो भी रिटायर्ड चीफ जस्टिसेस हैं या फिर रिटायर्ड जजेस हैं उनको सिक्योरिटी कवर दिया जाएगा round the clock. Round the clock का मतलब होता है 24 घंटे सातों दिन, राउंड द क्लॉक। और एक पर्सनल सिक्योरिटी गार्ड तो रहेगा ही उनके पास एक साल के लिए। साथ ही जो जजेस हैं उनको शोफा भी दिया जाएगा। ये जो शब्द लिखा है इसको बोलते हैं शोफा। शोफा का मतलब होता है जो ड्राइवर होता है, एक तरह का पर्सनल ड्राइवर भी आप कह सकते हैं। और सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट भी यहाँ पर दिया जाएगा जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस हैं उनको एक साल के लिए। Surpassing which legendary bowler James Anderson become the most successful fast bowler of all time in international cricket with his 950th wicket. किस महान गेंदबाज को पीछे छोड़ते हुए जेम्स एंडरसन अपने 950 विकेट के साथ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अब तक के सबसे सफल तेज गेंदबाज बन गए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है ग्लेन मैकग्रा। तो देखिए, इंग्लैंड के फास्ट बॉलर हैं जेम्स एंडरसन, आप सभी जानते होंगे। इन्होंने साउथ अफ्रीका के खिलाफ सेकंड टेस्ट मैच में खेलते हुए अपना 950वां इंटरनेशनल विकेट लिया है। इसी के साथ इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के जो लेजेंडरी क्रिकेटर रहे हैं ग्लेन मैकग्रा, इन्हें पीछे छोड़ दिया है। अगर हम फास्ट बॉलिंग की बात करें तो ग्लेन मैकग्रा के नाम 949 विकेट्स हैं और अब एंडरसन के नाम हो चुके हैं 950 विकेट्स। तो अब इंटरनेशनल क्रिकेट में यदि हम बात करें सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल फास्ट बॉलर कौन है, तो वह है इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन। तो देखिए, जो जेम्स एंडरसन है ये अपना वन सेवेंटी थर्ड टेस्ट मैच खेल रहे हैं और अपने घर पर इंग्लैंड में हंड्रेड इनका ये टेस्ट मैच है। और अगर हम ओवरऑल बात करें तो ये अब फोर्थ पोजीशन पर आ चुके हैं। इनसे पहले मुथैया मुरलीधरन है तेरह सौ सैंतालीस विकेट्स के साथ, उसके बाद शेन वॉर्न है, फिर अनिल कुंबले हैं और चौथे नंबर पर आ गए हैं James Anderson. India's first three D printed post office to soon come up in which city? Bharat का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर जल्द ही किस शहर में स्थापित होगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है बेंगलुरु। आपको जानना चाहिए बेंगलुरु कर्नाटक में इंडिया का फर्स्ट पोस्ट ऑफिस बिल्ड किया जाएगा थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को यूज करके। ये जो पोस्ट ऑफिस है ये हालासुरु के कैम्ब्रिज लेआउट में सेटअप किया जाएगा पोस्टल डिपार्टमेंट के द्वारा। और इसके लिए जो building materials and technology promotion council है ministry of housing and urban affairs की, साथ ही आईआईटी मद्रास, इन्होंने भी अप्रूवल दे दिया है। जो इसका टेक्नोलॉजी अप्रूवल जो चाहिए होता है ना इस तरह की स्ट्रक्चर बनाने के लिए, उसको अपना अप्रूवल दे दिया है लार्सन एंड टोब्रो लिमिटेड को कि आप इस स्ट्रक्चर के साथ आगे बढ़ सकते हैं। Which bank will acquire 9.94% stake in Go Digital Life Insurance? Go Digital Life Insurance में कौन सा बैंक 9.94% हिस्सेदारी हासिल करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है HDFC bank. तो आपको जानना चाहिए कंट्री का largest private sector bank HDFC bank ये Go Digit Life Insurance Limited में इन्वेस्ट करेगा। आपको बता दें जो ये गो डिजिट लाइफ इंश्योरेंस है ये बैक्ड अप बाय है कनाडा बेस्ड फेयरफैक्स ग्रुप के द्वारा, ये एक बैक्ड इंश्योरेंस कंपनी है। तो इसमें जो HDFC bank है 9.944% स्टेक अपने एक्वायर करेगा। बाकी हमने HDFC bank से संबंधित काफ़ी करंट अफेयर्स हाल ही के कुछ दिनों में पढ़े हैं, जल्दी से रिवाइज करेंगे उन्हें। HDFC bank को यूरो मनी अवार्ड्स 2022 में बेस्ट बैंक इन इंडिया घोषित किया गया। HDFC bank परिवर्तन ने IISc Bangalore के साथ एक MOU साइन किया। HDFC bank ने पुडुचेरी में first all women branch open की है। HDFC bank ने तीन प्रेस्टिजियस अवार्ड्स जीते हैं Asia money best bank awards में, जिसमें कि एक इनको बेस्ट बैंक बताया गया है एम एस एस एम ईज के लिए। साथ ही आपको जानना चाहिए जो पूरा डेबिट मार्क जो डेबिट कार्ड का जो मार्केट शेयर है उसमें SBI टॉप पर है। और अगर हम क्रेडिट कार्ड की बात करें तो उसके जो टोटल मार्केट है उसमें सबसे ज़्यादा शेयर किसका है, HDFC bank के जो क्रेडिट कार्ड है उनका। Maharashtra to gets Maharashtra to get its first Divyang park in which city? Maharashtra को अपना पहला दिव्यांग पार्क किस शहर में मिलेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी नागपुर है। आपको जानना चाहिए नागपुर महाराष्ट्र में सामाजिक अधिकारिता शिविर फॉर सीनियर सिटीजन्स एंड दिव्यांगजन इसका आयोजन किया गया है। इसी आयोजन के दौरान union minister of social justice and empowerment doctor Virendra Kumar इन्होंने अनाउंस किया कि महाराष्ट्र का जो फर्स्ट दिव्यांग पार्क है ये नागपुर में स्टेब्लिश किया जाएगा और जल्दी इसका कार्य शुरू कर दिया जाएगा। तो दिव्यांग पार्क में कई तरह की फैसिलिटीज रहेंगी दिव्यांगजन के लिए, जैसे sensory garden, textile pathway touch और smell garden, skill training facility, rehabilitation facility, sports and infotainment, ये सभी इसमें शामिल रहेगा। Who has become the youngest person to fly solo around the world? दुनिया भर में अकेले उड़ान भरने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बन गए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है मैक रदरफोर्ड।
तो देखिए 17 साल के हैं और बेल्जियन ब्रिटिश जो है इनकी नेशनलिटी है। पायलट है ये मैक रदरफोर्ड। तो ये यंगेस्ट पर्सन बन गए हैं जिन्होंने एक स्मॉल एयरक्राफ्ट से इस पूरे दुनिया का जो है भ्रमण किया है। और कहाँ पर लैंड किया इन्होंने? सोफिया बुल्गारिया में। तो लगभग बावन नेशंस की जर्नी इन्होंने पूरी की है। पाँच मंथ एगो इन्होंने अपनी जर्नी शुरू की थी, फाइव मंथ्स एगो। तो इन्होंने दो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स यहाँ पर हासिल किए हैं। तो पहला तो यही है कि ये यंगेस्ट पर्सन बन गए हैं जिन्होंने खुद से इस पूरे वर्ल्ड का जो है भ्रमण किया है एक स्मॉल एयरक्राफ्ट में। साथ ही ये यंगेस्ट पर्सन बन गए हैं to circumnavigate the global in a microlight plane. इससे पहले ये जो रिकॉर्ड है किसके पास था? ब्रिटिश पायलट ट्रेविस लोडलो के पास, जो कि 18 साल के थे। National small industry day is celebrated on which day? राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है अगस्त थर्टी। तो देखिए नेशनल स्मॉल इंडस्ट्री डे ये हर साल 30 अगस्त को मनाया जाता है। और आपको जानना चाहिए कि अगस्त साल 2000 में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है इन्होंने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के लिए एक कॉम्प्रहेंसिव पॉलिसी पैकेज भी फॉर्मुलेट किया था। साथ ही आपको जानना चाहिए जो भारत में टोटल गुड्स एंड सर्विसेज जो प्रोड्यूस की जाती हैं उनमें 40% जो शेयर है वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का रहता है। बाकी अगर हम बात करें स्मॉल इंडस्ट्री से संबंधित जो गवर्नमेंट ने कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं उनमें चैंपियंस पोर्टल है, उद्यम है, national S C S T hub है। अगस्त 30 को ही international day of the disappeared भी सेलिब्रेट किया जाता है। Dream Set Go, India's first premium sports experiences and travel platform, announced which former cricketer as its first brand ambassador? Bharat के पहले प्रीमियम स्पोर्ट्स एक्सपीरियंस और travel platform Dream Set Go ने किस पूर्व क्रिकेटर को अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है सौरव गांगुली। तो देखिए ड्रीम सेट गो जो कि इंडिया का first premium sports experiences and travel platform है, इसने सौरव गांगुली का अपना फर्स्ट ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। Who won the Abu Dhabi Masters chess title? Abu Dhabi Masters शतरंज का खिताब किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन बी है अर्जुन एरिगैसी।
तो देखिए इंडियन ग्रैंड मास्टर हैं अर्जुन एरिगैसी, इन्होंने स्पेन के डेविड एंटोन गुइजरो को फाइनल राउंड में हरा दिया है और इन्होंने twenty eighth Abu Dhabi Masters chess tournament जीत लिया है। World under twenty wrestling championships 2022 where India's Mahendra Baba Saheb Gaikwad won the silver medal in the men's 125 kg freestyle event held in which country? विश्व अंडर ट्वेंटी कुश्ती चैंपियनशिप 2022 जहां भारत के महेंद्र बाबा साहेब गायकवाड़ ने पुरुषों की 125 किलोग्राम फ्री स्टाइल स्पर्धा में रजत पदक जीता, किस देश में आयोजित हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है बुल्गारिया। कई बार पढ़ चुके हैं इस क्वेश्चन को, इस तरह के क्वेश्चन को। तो देखिए ये चर्चा में रहा है world under twenty wrestling championships 2022 जो कि सोफिया बुल्गारिया में हुआ है, फोर्टी फिफ्थ एडिशन रहा। यहाँ पर इंडिया के महेंद्र बाबा साहेब गायकवाड़ ने सिल्वर मेडल जीता मेंस 125 फ्री स्टाइल डिवीजन में। किससे हारे ये? ईरान के एमेरिजा फरदीन मसोमी वलादी से हारे हैं। बाकी आपको जानना चाहिए ओवरऑल अगर हम मेडल इसकी मेडल जो टैली है इसकी बात करें तो भारत फिफ्थ पोजीशन पर रहा है। 16 मेडल भारत ने यहाँ पर जीते, जिसमें एक गोल्ड है, चार सिल्वर हैं, ग्यारह ब्रॉन्ज हैं। गोल्ड मेडल किसने जीता? अंतिम पंघल ने। इस मेडल टैली को टॉप किसने किया है? जापान ने। जापान ने वैसे तो पंद्रह मेडल जीते हैं, लेकिन इसने गोल्ड ज़्यादा जीते हैं ना नाइन, तो गोल्ड का काउंट करते हैं रैंक के हिसाब से, जिसने ज़्यादा गोल्ड जीते हैं उसकी रैंक सबसे ऊपर रहती है। Two day national labour conference held in which state? दो दिवसीय राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन किस राज्य में आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है आंध्र प्रदेश। तो देखिए minister of labour and ministry of labour and employment government of India ने दो दिन का national labour conference of labour ministers and labour secretaries of states and UTs इसको तिरुपति आंध्र प्रदेश में आयोजित किया। और ये जो पूरी कॉन्फ्रेंस रही ये चार थीमेटिक सेशंस पर आधारित रही, और जिसका जो जिस पर इस बात पर ज़्यादा जोर डाला गया कि जो ई श्रम पोर्टल है उससे लिंक किया जाए, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स की जो सोशल प्रोटेक्शन स्कीम्स हैं उनको ई श्रम पोर्टल से लिंक किया जाए। बाकी आप जानते हैं union labour minister Bhupendra Yadav हैं और minister of state in the ministry of labour and employment है Rameshwar Teli. The NITI Aayog has declared which district in Uttarakhand as the best aspirational district on five parameters. NITI Aayog ने उत्तराखंड के किस जिले को पांच मानकों पर सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया? सही आंसर ऑप्शन बी है हरिद्वार। तो आपको जानना चाहिए नीति आयोग ने जो होली सिटी है हरिद्वार उत्तराखंड में, इसको पांच पैरामीटर्स पर बेस्ट एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट घोषित किया है और इसी वजह से इसको एडिशनल एलोकेशन भी दिया है तीन करोड़ रुपए का।
तो देखिए एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम में नीति आयोग द्वारा लॉन्च किया गया था, जिसमें कि पांच पैरामीटर के हिसाब से हर एक डिस्ट्रिक्ट की परफॉर्मेंस को एवेल्युएट किया जाता है। कौन कौन से ये पैरामीटर से जान लेते हैं। Health and nutrition, education, agriculture and water resources, financial inclusion and skill development, साथ ही इंफ्रास्ट्रक्चर। जो बगल में परसेंटेज लिखी है इसका मतलब है कितना वेटेज है रैंक बनाने में, हर एक पैरामीटर का कितना वेटेज है वो बताया गया। सबसे ज़्यादा वेटेज इसका है हेल्थ एंड न्यूट्रिशन और एजुकेशन का। Which of the following will be developed by the Uttar Pradesh government as perfume tourism destination? निम्नलिखित में से किसे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इत्र पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन बी कन्नौज है। तो देखिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि हम कन्नौज को परफ्यूम टूरिज्म डेस्टिनेशन बनाएंगे। इसी के तहत स्टेट गवर्नमेंट ये भी प्लान कर रही है कि दिसंबर के महीने में एक perfume fair, international perfume fair भी ऑर्गेनाइज किया जाए कन्नौज में। कन्नौज के बारे में आपको जानना चाहिए कि ये सेंट वगैरह के लिए काफ़ी फेमस है और इसको इंडिया की परफ्यूम कैपिटल जाना जाता है, के रूप में जाना जाता है। आप यूट्यूब पर देखिएगा किस तरह से कन्नौज में इत्र बनता है। बहुत बड़े-बड़े जो है बर्तन होते हैं, जैसे बड़े-बड़े होती हैं ना हांडी टाइप जो होती हैं उस तरह की होती हैं। काफ़ी मज़ेदार प्रोसेस होता है, किस तरह से बनता है आप देखिएगा यूट्यूब पर। इस तरह की चीज़ें भी आप देखते रहें ताकि पढ़ाई के साथ-साथ माइंड थोड़ा फ्रेश भी होता रहे, है ना, थोड़ा मनोरंजन भी होता रहे। कुछ अलग चीज़ें होती हैं ना, ये तो सीखने के लिए मिलता है यहाँ से भी कि किस किस तरह से ये बन रहा है। ऐसा नहीं है कि लाइफ में कुछ आगे काम आएगा कि हाँ इत्र कैसे बनता है, पर यह है कि माइंड थोड़ा फ्रेश हो जाता है इस तरह की जब हम चीज़ें देखते हैं। साथ ही आपको जाना चाहिए Central Institute of Medicinal and Aromatic Plants, ये इसी से संबंधित है इसलिए मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है, ये लखनऊ में है। कई बार पूछ लेते हैं, खास करके उत्तर प्रदेश का जो एग्जाम होते हैं उसमें तो पूछ लेते हैं ये वाला question. Scientists from Indian institutes in Hyderabad and Bengaluru have established a way of studying the nuclear matrix of which insect without removing the nucleus from the embryo. सही आंसर ऑप्शन बी है फ्रूट फ्लाई। हैदराबाद और बेंगलुरु में भारतीय संस्थानों के वैज्ञानिकों ने भ्रूण से केंद्रक को हटाए बिना किस कीट के परमाणु मैट्रिक्स का अध्ययन करने का एक नया तरीका स्थापित किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है फ्रूट फ्लाई। तो देखिए एक नोवेल मेथड को यूज करके जो C S I R Centre for Cellular and Molecular Biology Hyderabad और Tata Institute for Genetics and Society Bengaluru, यहाँ के जो रिसर्चर्स हैं इन्होंने एक नया तरीका निकाला है जो फ्रूट फ्लाई है उसके न्यूक्लियर मैट्रिक्स को स्टडी करने का, और इस तरीके में जो है एम्ब्रियो से न्यूक्लियस को भी रिमूव नहीं किया जाता। मतलब जो न्यूक्लियस है उसको रिमूव किए बिना ही आप फ्रूट फ्लाई का जो न्यूक्लियर मैट्रिक्स है उसको स्टडी कर सकते हैं।
Celebrated Pakistani singer Nayyara Noor passed away. She was born in which Indian city? मशहूर पाकिस्तानी गायिका नैरा नूर का निधन हो गया। उनका जन्म किस भारतीय शहर में हुआ था? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है गुवाहाटी। देखिए लगभग ज़्यादातर न्यूज़पेपर ने ये न्यूज़ कवर की है क्योंकि ये काफ़ी जानी जाती थी। अब हम लोग तो इतना नहीं जानते है ना, क्योंकि हम लोग इतना इस तरह का संगीत नहीं सुनते, पर काफ़ी जाना माना नाम है इंडिया में भी पाकिस्तान में भी इनका, नयारा नूर। तो इसलिए ये भी क्वेश्चन जो है मैंने सोचा कि इसको भी इंक्लूड कर लेते हैं क्योंकि ज़्यादातर न्यूज़पेपर ने इसको कवर किया है इनकी डेथ को। तो देखिए पाकिस्तानी सिंगर रही नयारा नूर, जिन्हें कि नाइट एंजल ऑफ पाकिस्तान के नाम से भी जाना जाता है। इकहत्तर वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। आपको बता दें इनका जन्म गुवाहाटी आसाम में साल 1950 में हुआ था। इनके जो फादर थे वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के एक्टिव मेंबर थे और जो पाकिस्तान के फाउंडिंग फादर है मोहम्मद अली जिन्ना, जब ये आसाम में आए थे तो इन्हीं के नयारा नूर के जो फादर हैं इन्होंने ही इनको होस्ट किया था आसाम में। उन्नीस सौ अट्ठावन में इनकी फैमिली जो है पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस में माइग्रेट हो गई थी। The center has extended the tenure of which person as executive director of National Dairy Development Board for another six months. केंद्र ने राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के कार्यकारी निदेशक के रूप में किस व्यक्ति का कार्यकाल और छह महीने के लिए बढ़ा दिया? सही आंसर ऑप्शन डी है मिनेश सी शाह। तो देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने मिनेश सी शाह इनको नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में और छह महीने का एक्सटेंशन दिया है। आपको बता दें जो फुल टाइम चेयरमैन की जो पोस्ट है ये दिसंबर 2020 से ही यहाँ पर खाली है। तो क्यों खाली है? क्योंकि इनसे पहले दिलीप रथ जो थे इन्होंने अपना ऑफिस जो है छोड़ दिया था, क्योंकि इन्हें board of international dairy federation में इलेक्ट कर लिया गया था, इसलिए तो तब से ये जो परमानेंट जो पोस्ट है, जो फुल टाइम चेयरमैन की पोस्ट है, ये खाली ही है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि 12 से 15 सितंबर के बीच में अभी 2022 में ही IDF world dairy summit 2022 ये भी न्यू दिल्ली में आयोजित होगी। इसका थीम रहेगा dairy for nutrition and livelihood. आपको जानना चाहिए जो ये एनडीडीबी है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है, इसकी स्थापना 1965 में हुई थी और ये जो हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे पहले, आ, मतलब पूर्व के जो प्राइम मिनिस्टर रहे लाल बहादुर शास्त्री, इनका ब्रेन ब्रेन चाइल्ड था। ब्रेन चाइल्ड मतलब इनकी दिमाग की उपज, इनकी सोच थी, इनका आइडिया था, ठीक है। जो लाल बहादुर शास्त्री थे उनकी ये उनका ब्रेन चाइल्ड था। उन्होंने ही कहा था कि एनडीडीबी को इस्टेब्लिश किया जाए ताकि जो अमूल मॉडल है उसको पूरे देश भर में रिप्लिकेट किया जाए, और जो वर्गीस कुरियन है इनको इसका चेयरमैन नियुक्त किया गया था।
The center has issued order to implement One Nation One Fertilizer plan under Bharat brand, who is currently serving as the Union Minister for Fertilizers and Chemicals. केंद्र ने भारत ब्रांड के तहत वन नेशन वन फर्टिलाइजर योजना को लागू करने का आदेश जारी किया है। वर्तमान में केंद्रीय उर्वरक और रसायन मंत्री के रूप में कौन कार्यरत हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है मनसुख मांडविया। आप देख रहे हैं पैकेज, इसमें देखिए आगे लिखा है भारत यूरिया और इधर लिखा है भारत डीएपी। तो अब जो कंपनीज है ना उनको ये कहा गया है कि आप, आप, आप अपना कंपनी का नेम, लोगो वगैरह जो भी टैगलाइन है वो तो आप वन थर्ड पार्ट में लिख लीजिएगा, और बाकी जो प्रोडक्ट है उसके साथ भारत लिखा होना चाहिए, भारत यूरिया, भारत डीएपी, ये सबसे आगे लिखा होना चाहिए, और भारतीय जन उर्वरक परियोजना ये भी लिखा होना चाहिए। हालांकि कंपनियां इस चीज़ से नाराज़ हैं कि उनके जो है, जो उनका ब्रांड है उसको लॉस होगा। तो चलिए जानते हैं। Ministry of chemicals and fertilizers, इन्होंने वन नेशन वन फर्टिलाइजर इसको इम्प्लीमेंट करने का डिसाइड किया है। तो देखिए प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना के तहत single brand for fertilizers and logo इसको इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। क्या है इसमें? अब देखिए जो ये वन नेशन वन फर्टिलाइजर है इसके तहत कंपनीज को जो पूरा बैग है, जो मैंने अभी आपको पीछे बैग दिखाया, जो प्रोडक्ट का वो बैग है, खाद वगैरह का जो जिसका भी है, तो उसमें जो कंपनी है उसका जो नाम है, ब्रांड है, लोगो है या फिर और भी प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन है वो केवल वन थर्ड स्पेस में आना चाहिए। बाकी का जो टू थर्ड स्पेस है उसमें भारत ब्रांड लिखा होना चाहिए, साथ ही प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना का लोगो भी होना चाहिए। तो किस तरह से लिखा जाएगा फिर? Bharat urea, Bharat DAP, Bharat MOP, Bharat NPK, इस तरह से लिखा जाएगा, चाहे कोई पब्लिक कंपनी हो या फिर प्राइवेट सेक्टर कंपनी हो, इसी तरह से लिखेगी भारत यूरिया, भारत डीएपी, इस तरह से। साथ ही आपको जानना चाहिए जो फर्टिलाइजर कंपनीज हैं उनको कहा गया है कि पंद्रह सितंबर तक आप जो है अपने जो ये ओल्ड डिज़ाइन बैग्स हैं ये प्रोक्योर आप कर पाएंगे। Fertilizers companies will not be allowed to procure old design bags from September 15। तो 15 सितंबर के बाद आप अपने जो ओल्ड डिज़ाइन के जो बैग्स हैं इनको प्रोक्योर नहीं कर पाएंगे। और जो नया सिस्टम है जो मैंने आपको अभी डिस्कस किया ऊपर, ये ये 2 अक्टूबर 2022 से लागू हो जाएगा। हालांकि 12 दिसंबर तक की यहाँ पर टाइमलाइन दी गई है कंपनीज को कि जो आपका अभी जो प्रोडक्ट जो आपका प्रोडक्ट्स बचे हुए हैं उनको एग्जॉस्ट कर लीजिए, जो भी ओल्ड डिज़ाइन बैग्स हैं उनको आप जल्दी से फिनिश कर लीजिए। प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। Kasper Rorsted is the CEO of which company? Adidas. Who has been named as the Bharatiya Janata Party's UP President? Bhupendra Chaudhary.
In 2008, author Salman Rushdie received the Booker of Bookers Prize for Midnight's Children. Which state government is planning to launch an online monitoring system for medicines for hospitals? Kerala. Who is the next senior most judge in the Supreme Court after 49th CJI UU Lalit and is believed to be believed to be in the line to be the CJI Justice T.Y. Chandrachud? Which portal has been launched by the Union government to bring together all the awards of various ministries of the government under one platform? Rashtriya Puraskar Portal. Speaking at the National Labour Conference, Prime Minister Narendra Modi justified the government's decision to convert 29 labor laws into how many simple labor codes? Answer is 4. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। आज के Assignment Questions देख लेते हैं। Qutb Shahi tombs are located in which city, which has become the fastest aging country in European Union? Researchers from which country have developed the world's most durable hydrogen fuel cell? Which state government is planning to launch an online monitoring system for medicines for hospitals? ये तो हो गया था ना, इस वाले को रहने दीजिएगा। What is the name given to any football match between Spanish football club Real Madrid and Barcelona? इसका मतलब क्या है? तो देखिए, कोई भी मैच जो होता है रियल मैड्रिड और बार्सिलोना के बीच में, तो उसको क्या नाम दिया गया है ये आपको बताना है। एक टर्म है वो दी जाती है रियल मैड्रिड और बार्सिलोना के बीच में जो मैच होता है उनको। Which state's tribal dominated Mandla region has become the first fully functionally literate district in the country? साथ ही ये आपको बताना है which ministry signed an MOU with Ministry of Ayush for digitalization of Ayush sector under the Ayush Grid project for a period of 3 years. तो इसमें जो फोर्थ क्वेश्चन है ये रिपीट हुआ है, इसका तो आंसर पीछे दे दिया है। बाकी जो क्वेश्चन है उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। एक भी क्वेश्चन का आंसर आता है तो जरूर से आप प्रोवाइड कराइएगा। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.